हेलो बच्चो आपका स्वागत है वेदान्तु कमेश्ट्री विवेक पांडे यूटूब चैनल में तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि प्रतिरोध का सन्योजन किस प्रकास से किया जाता है और इस पर आधरी सवाल को किस तरीके से किया जाता है तो आज का वीडियो अगर आप क्लास 12 या क्लास 10 में और आपको प्रतिरोध का सन्योजन नहीं आता है तो आपके लिए वीडियो बहुत ज्यादे इंपोर्टेंट है ठीक है और चैनल पर पहले बार वीजिट किया तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करेगा तो हम लोग वीडियो को दे स्रेडिक्रम सन्योजन का मतलब क्यों होता है तो स्रेडिक्रम सन्योजन को देखी यहां पर अगर कोई प्रतिरोध मलब अगर दो या दो से अधिक प्रतिरोध एक दूसरे से इस प्रकार जूड़े रहे हैं जैसे हम आपके सामने डाइग्राम बना रहे हैं इस तरीके से मा अब इस प्रकाश जूड़ी होने का मतलब क्या है देखो जो प्रतिरोध होता है उसके दो सीरी होते है एक तो यह इसे पहला सीरा बोलेगे मालो एक प्वाइंट ए है और एक प्वाइंट इस वाले प्वाइंट को पहला सीरा बोलते है और इस वाले प्वाइंट को क्या बोल अब बात आता है तीसरे प्रतिरोद का तो तीसरे प्रतिरोद का यह कह है पहला सीरा है यह कह है दूसरा सीरा है ठीक है तो यह पहले और दूसरी तो उस सेड़ी करम सन्योजन में जितने भी प्रतिरोद जूड़े रहेंगे हर एक प्रतिरोद का दूसरा सीरा जो रहेगा मलब पहले वाले प्रतिरोद का दूसरा सीरा उसके बार वाले प्रतिरोद के पहले सीरी से जुड़ा रहेगा अगर दूसरा प्रतिरोद लेंगे तो इसका जो दूसरा सीरा रहेगा वो तीसरे वाले प्रतिरोद के पहले सीरी से जुड़े रहेगा एक परीपत में आएतथार परीपत में यह धारा परता हूए। अगर कणिसी भी परीपत में धारा बश्रEMAत हो जोड़ते हैं अट के लिए कोह प्रतिरोध होते हैं उनके लिएक फार्म। जो की होता है तुल्य प्रतिरोध निकालने के लिए किसके लिए होता है तुल्य प्रतिरोध के लिए थिक तुल्य प्रतिरोध के लिए अब बात आता है कि प्रतिरोध को लिखा कि इस वर्ड से जाता है तो प्रतिरोध को हम लोग लिखते हैं capital R से क्योंकि R का मतलब क्या होत और रजिस्टेंस को क्या बोलते हैं प्रतिरोध बोलते हैं तो तुले प्रतिरोध को किस अच्छ से लिखते हैं कैपिल आ से लिखते हैं और इस प्रतिरोध का जो प्रतिरोध यहां पर देख रहा है आपको इस प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है वह होता है ओम ठीक प्रतिरो तो कोई 1 Ohm का प्रतिरोध है यहां पर कोई 2 Ohm है यहां पर टीन Ohm का प्रतिरोध है और यह पर 4 Ohm का प्रतिरोध है तो यहां पर 1 Ohm है इस हरा value R1 इस हरा value R2 Plus love R3 cost शलिएות knowing saja यहां पर कितने प्रतिरोध हरे हमारी बताजब एक प्रतिरोद, दो प्रतिरोद, तीन प्रतिरोद, चार प्रतिरोद, तो इन चारो प्रतिरोद का जो तुल प्रतिरोद होगा, मलब इन चारो प्रतिरोद को जोडने पर जो हमारा तुल प्रतिरोद मिलेगा, और किसके एक्क्वल होगा, R एक्क्वल टू क्या होगा, R1 प्ल तो यहां पर R5 हो जाएगा, अगर तीन प्रतिरूर दोगा, तो केवल R1, R2 और R3 लिखेंगे, अगर दो प्रतिरूर दोगा, तो केवल R1 और R2 लिखेंगे, तो इस तरीके से स्टेडिक्रम सन्योजन के लिए, जो फार्मूला होता है, यह क्या होता है, R1 प्लस R2 प्लस R3, जितने प्रतिरूर रहेंगे, उनको 1, 2, 3, 4 ऐसे करके हम लोग क्या करते जाते हैं, जोडते जाते हैं, और फिर क्या करते हैं, जितने वेल्यू रहते हैं, उस वेल्यू को जैसे R1 का वेल्यू 1 ओम है, तो यहां पर 1 ओम पुट कर देंगे, R2 का वेल्यू 2 ओम है, तो यहा नहीं पे 4 उमपर देंगे फिर at four को जोल देंगे तो एक हो तो सेड़ी क्रम में जूड़े रहेंगे एक दो तीन और चार उम के चार प्रतिरोद तो उनका जो तूले प्रतिरोद आएगा तो इस तरीके से क्वेस्टन सेड़ी क्रम वाले होते हैं क्लिर अभी मैं आपको बहुत सारी एक्जामपल लिखाऊंगा इतना एक्जामपल दिखा दूँगा कि आज आप एक्दम खूस हो जाएंगे ठीक अब बात आ जाती है समांतर क्रम सन्योजन की क्लिर तो समांतर क्रम सन्योजन क्या होते हैं तो समांतर क्रम सन्योजन में देख आगा है तो देखिए निए के सामने हमने एसी लाइन को आगे बढ़ा है और यहां पर क्या और दूसरा प्रतिरोड लगा दिया अब इसी लाइन को हमने ऐसे करके यहाँ पर क्या कर दिया? तीसरा प्रतिरोद लगा लिया तो यह जो तीनों प्रतिरोद आपको दीख रहें यह तीनों प्रतिरोद क्या है? एक दूसरे के समानता करम में किस करम में? समानता करम में क्योंकि देखो अ इसके नीचे है, इसके नीचे है, तो इस प्रकार की सन्यूज등 का मलाग समानतय करम करेंगे, जैसे यहाँ पे मालग कोई R1 A प्रतीरोध है, A क्या है बीच वळला जो है, A R2 है, ठीक, और यह वाला क्या है आज सिए, तो समानत्य क्रम सन्योजन में इस तरिके से जुड़े रहेंगे, मलब जितने भी प्रतिरोध रहेंगे, उसमें क्या होगी, एक दूस्ट्रे की उपर रहेंगे, या जितने भी प्रतिरोध होंगे, उसमें क्या होगी, अलग-अलग धारा प्रवाइट होगी, जैसे हमने क्या इसको देख के पैचान सकते हैं कि जहां जहां पर धारा विभाजित हो रही है उस उस प्रतिरोद को आप किसमे जोड़ेंगे समानतखरम में जोड़ेंगे यह बात आपको clear हो गई तो अगर समानतखरम में प्रतिरोद जुड़े रहेंगे तो उनके लिए जो फार्मला होता ह लोड़े 1 की बटा R2 प्लस 1 की बटा R3 यह क्या होता है उनके लिए formula अगर 4 प्रतिरोष है यहां पे हमने 3 प्रतिरोष दिया तो 1 की बटा R ॉ बराबर 1 की बटा R1 .R2 की बटा R3 अगर 4 एक तो 4 १ॉ फि erre को 3 की बटा R-4 करके जोड़ेंगे अब प्रतिरोध का जो यहां पर भी मात्रक होगा, वह भी क्या होगा, ओमी होगा, प्रतिरोध का हमेशा मात्रक ओम रहते हैं, ठीक तो इस तरीके से तूले प्रतिरोध के लिए आपको यह फामला लगाना है, अगर उसा मात्रक्रम में जुड़े रहेंगे, 1 के बटा R आपर क्या फामला लगाएंगे, R1 प्लस R2 प्लस R3 प्लस R4 तो यह चीज़े आपको क्या करनी है, याद कले ना है, यह जोनों फामला आपको धिमाक में अभी बैठा लेना है, या अगर नोर्स बना रहें तो आप एक नोर्स पे लिख लो, तो अगर आप नोर्स बना रहे इसका स्क्रीन साड़ भी आप लोग अभी ले लिजिए, ठीक है, अब हम लोग क्या करते है, क्वेस्टन को स्टार्ट करते है, क्लियर, तो यहाँ पे देखिए, आपका पहला क्वेस्टन है, A और B के बीच के बीच का आपको तूले प्रतिरो निकालना है, तो A और B के बी स्रेडी क्रम या समानतर क्रम, तो आपको फिगर देखके कैसा लग रहा है, स्रेडी क्रम सन्यूजन दिख रहा है, क्योंकि स्रेडी क्रम सन्यूजन में हमने आपको क्या बता है, जो पहला प्रतिरो निकालना है, जो पहला सीरा है, वो तो धारा से जुड़ा हुआ है, और तो दूसरा सीरा है, वो क्या रहेगा, दूसरे प्रतिरोद के पहले सीरे सी जूड़ा रहेगा, मलब A R1 है, R1 का A वालब पहला सीरा है, A R2 है, R2 का A वालब पहला सीरा है, तो R1 का दूसरा सीरा, R1 का यह क्या है, दूसरा सीरा है, R2 के पहले सीरे से जुड़ा रहेगा, इसी तरीके से R2 का जो दूसरा सीरा होगा, R2 के पहले सीरे से जुड़ा रहेगा, अगर इस प्रकास से जुड़े रहेंगे, तो ओ क्या होगा, सेडी क्रम होगा, तो सेडी क्र अब इस question को क्या करेंगे? हल करेंगे. तो हल करने के लिए आपको क्या लिखना होगा? यहां पर हल. ठीक. हल लिख दिए. अब यहां पर लिखेंगे क्या माना? माना. R1. R1 को किसके बराबर माने है? R1 बराबर 10 ओम. ठीक. R2 बराबर क्या मान लिए है? 6 ओम. तथा R3 बराबर क्या मान लिए? 4 ओम. ठीक. यह आपने क्या कर लिए? मान लिए है. अब देखेंगे यहां पर तूले प्रतिरोद निकालना है. ठीक. तो यहां पर क्या लिखेंगे? A और B के बीच तूले प्रतिरोद है. क्यों आर्थी तक ही रुख गया क्योंकि यहां पर कितने प्रतिरोद हैं एक दो तीन ही प्रतिरोद है तो यहीं पर रुख जाएगा आरवन का वैल्यू क्या है दस ओम आर्टू का वैल्यू क्या है शिक्स ओम और आर्थी का वैल्यू क्या है चार ओम तो 10, 6, 14, 10, 6, 16, 16, 4, 20 तो इनका तूले प्रतिरोज जो आएगा 20 Ohm हो जाएगा क्योंकि Ohm जो यह आपको Symbol दिख रहा है क्या है यह जो Symbol है इस Symbol को क्या बोलते हैं इस Symbol को Ohm बोला जाता है ठीक ना आप ध्यान रखिएगा तो यहाँ पर R equal to क्या हो गया 20 Ohm हो गया तो यह क्या हो जागा इस वाले पहले question का solution हो जागा इसको आप लोग इसकी इंसार्ट लेके रख सकते हैं तो आप question number first का B option देखते हैं तो आपने जो question number first देखे थे उसमें 10,6, और 4 Ohm के तीन प्रतिरोध किस क्रव में जूडए थे स्रीडे क्रह में जूडए थे इसवाले में किस क्रम में जूडए इस वाले question में 10,6 और 4 Ohm के जो प्रतिरोध ह Ой समानतीय क्रह में जूडए गए तो यहां पर क्या लिखेंगी सबसे पहले क्या लिखेंगे हल लिखेंगे हल में क्या लिखेंगी माना माना R1 बराबर 10 ओम, R2 बराबर 6 ओम, R3 बराबर 4 ओम, अब A और B के बीच में आपको तुले प्रतिरोद निकला है, क्वेस्टन में दिया रगत, A और B के बीच में तुले प्रतिरोद ग्याद किजिए, तो R1 बराबर आपने क्या मान लिए, 10 ओम मान लिए, R2 बराबर 6 ओम मान लिए, और R3 बराबर 4 ओम मान लिए, यह नहीं है कि आप R1 10 को ही मानोगे, R1 आप 4 को भी मान सकते है, R2 आप 6 को भी मान सकते है, R3 10 को भी मान सकते है, किसी को भी मान सकते हैं उसमें कोई कमपल सधी बात नहीं है ठीक लेकिन आप एक सिदीज के अनुसरा मानेंगे मलब अगर नीची वाले को आरवन माने तो बीच वाले को आर्टू ही मानेगे ऐसा नहीं होगा कि ऊपर वाले को आर्टू मानने ठीक ए चीज़े आपको ध्यान होगी है एक तीन प्रतीरोध यहां पर आपको दिख रहे हैं अब इसमें एक तीनो प्रतीरोध करम में समानता प्रतीरोध तो समानता क्रम सन्योजन के लिए तूले क्रम में है अतह तुल्य प्रतिरोध तुल्य प्रतिरोध वन के बटा आर वराबन वन के बटा आर वन प्लस वन के बटा आर टू प्लस वन के बटा क्या हो जागा आर थ्री ठीक इतना आपको समझ में आ गया अब आगे आप क्या करेंगे R1 की जगर पर R1 का वैल्यू पूट कर देंगे तो यहाँ पर क्या लिखेंगे IMPLIES टीक लिखते हैं क्योंकि देखी डबल बराबर साइन हम लोग नहीं लगाते हैं तो 1 के बटा क्या हो जागे यहाँ पर 1 के बटा R बराबर क्या हो जागे R1 का वैल्यू क्या है R1 का वैल्यू 10 है तो यहाँ पर 10 लिख दिए R2 का वैल्यू क्या है 6 है तो 6 लिख दिए और R3 का वैल्यू क्या है 4 है तो 4 ज्यूरOOOOOO प्रियाए प्लesz ये ब्रटा ये 10 द Virg रहा chief 6 च blogs द Mary 4 अब इस चीज़ को हम लोग द्धार आज जाते हैं इस ची़ में इदर इस değer करते हैं आज ब्रटा मत दहो प्रतुच Pres sanction 4, 6, 10 का क्या लेंगे, आप LCM लेंगे, तो 4, 6, 10 का LCM लेने पर क्या मिलता है, देखिए, यहाँ पर LCM लेजी, 4, 6, 10 का LCM लेजी, तो ए तीनों नमबर किस नमबर से दिवाइड होगे, दो से, तो 2 से 5 बार में 10, और 2-3 बार 6 और 2-2 बार 4 अब क्या करेंगे यह कोई भी संख्या ऐसा नहीं कि कि जो किसी णिघ्वाइच हो रहा होुगा सब यहां सक्षा उस्टेंगा्र। तो तो क्या करेंगे गुड़ा 2 ka 5 करेंगे 10 10 हो से 3 में करेंगे 30 टीस होके खंट olhos करेंगे 462ne4 4 करेंगे एक değer करए तो क्या ाज़का नलब मेगा नियां इन टीन पापको ए्लश ही लेना है समझ गना बाद इन टीनö स्टीनो का आपको क्या ले लेना है यह लेना है समझे लेना है तो दस से साठ ने शे बार में यह चैने बन फिर लगा धीँ né अब छे साठ को भाग देंगे कितने बार में जाएगा पंद्रा बार में तो पंद्रा का गुड़ा एक में करेंगे पंद्रा आप क्या करेंगी 5,10, तो 5,10 कितना होता है 35,6 कितना होता है 31 तो 31 के बट्टा क्य हो जाएगा जो क्या है वन के बट्टा अर के बराबर Só आपको क्या निकलना है तूल्य ंत्तिरो तूल्य प्रतिरोत को किस से ल擊्टो भी प्रतिरोत को आ र से लिखते हैं फिर न तुले में प्षरतिरोफ क्या होता है एह ने की 1 के बच्टा आय लेकर चली आए तो आय निकाले है तो आ को क्या करोगे आपको उपर भीजुगे थो झो 20 ऩन आ चाप को लगा है 20 25 अचिशी निची आजएगा ठीक जब आ को उपर भीजुगे तो आर उपर जाएगा तो start उपर चला जागा और एक-टिस नीचे आजागा और प्रतिरोषृ का मात्रक क्या होता है? Ohm होता है तो यहाँ पी Ohm ऐसे लिख देंगे तो यह क्या हो जागा? Second question का सालीम सॉन्ने है यह सेटीरोड को देखते हैं या आप नेक्स वेस्टेन देखते हैं यादि दस ओम तथा पांच ओम के प्रतिरोधों का समानतर या सेडी क्रम में जोड़ने पर तुले प्रतिरोध ब्याद कीजिए तो सबसे पहले इसमें हम लोग क्या लिखेंगे हल लिखेंगे और देखो दस ओम तथा पांच ओम के प्रतिरोधों को किसमें जोड़ना है समानतर क्रम और सेडी क्रम में तो यहाँ पर मान लेंगे क्या प्रतिरोध को आप किस लिखते हैं लिखते हैं तो इसमें कितने प्रतिरोध है दो है एक दस हों का है एक पांच हों का है तो पहले प्रतिरोध को आप आरवन माल लेंगे आरवन का वैल्यू कितना है दस हों ठीक और आर्टू का वैल्यू कितना है पांच हों ठीक ऐसली क्लियर, अब आगे आपको क्या करना है अब आगे सेडा क्रम और स्थमानत्य क्रम जोडनों में, जोडना है तो थिक तो इसमें क्या लिखेंगे प्ति रोधु को, सेडा क्रम में जोडने पर तूल्य तुल्य प्रतिरोध किस अच्छ से आता है ? तो र बराबर क्या हो जागा ? R1 प्लस R को क्योंकि स्रेडिक्रम सनुजन के लिए हमने आपको क्या फाहमला बताता ? जितने भी प्रतिरोध रहेंगे उनको क्या करेंगे ? बस सीधे सीधे जोड देंगे तो प्रतिरोथ कितने र 1 है और र 2 को इसको क्या कर देते अर द्पिरोथ कि इतने है 14 ओं ठीक तो यह दि कृप्रतिरोथ में प्रतिरोर को सेडीगर में अर क्या मिलने कैं उड़े तो लिग दा नहीं Beef की, यह मालो की बन पार्ट हमारा कम्प्लीर हो गया अब इसको यहां से लिखते हैं ठीक यहां पर इसको लाइन से ड्रा कर ले थे ताकि आपको क्लियर है ठीक अब यहां पर लिखेंगे प्रतिरोधो को प्रतिरोधो आर वन तथा आर टू को समानतर क्रम में जोडने पर किस क्रम में समानतर क्रम में जोडने पर जोडने पर समानतर क्रम के लिए फॉर्मला क्या होता है वन के बटा आर बराबर क्या होता है वन के बटा आर वन प्लस आर टू जोडने पर तुल्य प्रतिरोध ठीक यहां पर तुल्य प्रतिरोध क्योंकि आपको क्या निकलने तुल्य प्रतिरोध निकलने जोडने पर तुल्य प्रतिरोध को क्या लिखेंगे आर से लिखेंगे तो इसके समानत्रक्रम के लिए फॉर्मला क्या होता है वन के बटा आर बर प्लस 1 है तो 1 के बटा R2 का वेल्यू क्या है 5 तो 5 ठीक अब 10 और 5 का आप क्या निकालेंगे एक बार में एक का गुडाए एक में करेंगे एक प्लस 5 है 10 के भाग देंगे 5 around 2 का बटा एक करेंगे 2 तो 1 और 2 को चोड़ेंगे का जवने बटा 2 किसके बआबर है 1 के बटा R के बटा R के बटा electr A Part 1 के बटा एन दोनों के बीच में क्या करना है जितने प्रतिरोध हैं, इन प्रतिरोधों को जिस क्रम में लिखे हुए, जिस क्रम में इस डाइग्राम में दिखाएगे, जिस क्रम में इस परिपत में दिखाएगे, उनको जोडने पर जो A और B के बीच में तूले प्रतिरोध निकलेगा, उसे क्या करना है, ग्याद करना है तो देखिए मान लेते हैं कि बिंदू ये से कोई धारा ऐसे प्रवाइट हो रही है अब बिंदू ये से ऐसे धारा प्रवाइट हो रही है तो एक क्या होता है इस तरब चली जाती है धारा और एक क्या होगा इस तरब धारा चली जाती है ठीक एक इस तरब धारा जाती है एक तो प्टीम क्रम में जूड़े हूए, एक ओम और एक ओम में धारा वहाजित हो जा रहे हैं 20 दाए गीज़ होए, तो इसलिएक अगा चुड़ा होगा, वकिस क्रम में चुड़ा होगा, सेड़ी क्रम सन्यूजन में होगा, ठीक, तो यहां पर क्या लिएगे, कि सबसे पहले लिखेंगे क्या हल, ठीक, यहां पर क्या लिखेंगे, माना, माना R1 बराबर एक ओम R2 बराबर एक ओम तथा R3 बराबर 0.5 ओम ठीक इतना आपको समझ में आ चुका होगा क्लिया R1 को आप इस से माल लिए R2 को इस से माल लिए और R3 को इस से माल लिए तीन प्रठी रोद इसमें आपको दीख रहे हैं और उनका मात्रक ओम होता है अब देखिए R1 और R2 किस क्रम में जूड़े हैं समानतर क्रम में तो इस पूरे चीट्रो के क्या बोलेंगे परिपथ बोलेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे क्या आप परिपथ में परिपथ में R1 और R2 समानतर क्रम में जुड़े हैं तुल्य प्रतिरोध समानतर क्रम में insolle रहने के लिए तुल्य प्रतिरोध की अच्छा से लिगते हैं R से लिखते हैं तो 1 के बठा R हो जएगा, क्योंकि समानता क्रम में जो फार्मूला होता है, वो क्या होता है? 1 के बठा R बराबर 1 के बठा R2 प्लस R3 प्लस R2, R4 इस तरीके से जोड़ा हो ज़ता है. तो समानता क्रम में यहाँ पर आपे, क्या लिख देंगे एक लिख देंगे तो वन के बटा एक प्लस आर्टू का वैल्यू क्या है वन के बटा एक यहाँ पर बीच में प्लस यहाँ पर वन के बटा आ लिख देंगे ठीक अब क्या करेंगे एक और एक क्या लिख देंगे अब एलस्यम लिख देंगे एक और एक का फिरह में पैसा सिर्श करेद दाद में गुड़ा के में one 1 का गुड़ा के पैसा उर्टा पर एक निकालना से सिर्श की फे उसे ट्हाका है निखीके क्रें अगे साना सिर्श कुपकर क्रीख nesse सिर्श के प्मा। अब देखो, 0.5 यह इस वाले प्रतिरोज से किस करम में जूड़ा हुआ है? समान्तक रहमें क्योंकि इसको और इसको आप मिला है तो एक में जूड गया तो अब देखो यहां पर कोई 0.A है ठीक इसमें इधारा प्रएट पहुए इस और इस प्रतिरोध को आप मिला जे तो यह कोई नया जिस प्रतिरोद का जो value है वो क्या है 0.5 echt अब ये यहाँ पर दूसरा प्रतिरोद हो तो ये जो दूसरा प्रतिरोद हो इसको ऐसा लिख देटें ये वाले प्रतिरोद का V value 0.5ають और यहाँ पर point B है अब A और B आपको दिख रहें अवर बी के बीस में यह दोनों प्रतिरोद आपको कैसे क्रम में दिख रहे हैं स्यwick क्रम में दिख रहे हैं कैसे जग अवं की था भंट रिक तो अब यहान पर क्या लिखेंगे पुना पुना मालो कि यह चीत्र बी है ठीक तो पुना चीत्र बी में प्रतिरोध सेड़ी क्रम में जुड़े हैं अतहां तुल्य प्रतिरोध इसमें देखो आर आपने मान चुक है तो इसलिए यहां पे आपको आर नहीं मानना है तो आपको कोई दूसरा नमर मानना है तो आप यहां पे आर डैस मान दो तो आर डैस बराबन आर प्लस आर थ्री क्योंकि अगर स्रेडी क्रम में जुड़े रह तो यहाँ एक आजिपार है आजें आर का 50 पैसा को जूड़ेंगी तो कितना आजाएगा एक आजेगा तो यहाँ पर लाक में क्या लिख देंगे अतह, ए और बी के बीच, तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध, आर डैस बराबर एक हूं, तो इस वाले question का यह क्या हो जाएगा, complete solution हो जाएगा, अब हम लोग क्या करेंगे, next question को देखते हैं, तो अब हम लोग इस next question को देखते हैं, 4 ओम, 8 ओम, 12 ओम तथा 24 ओम प्रतिरोध की चार कुंडलियों को कैसे जोड़े की अधिक्तम तथा नियुनितम प्रतिरोध प्रतिरोध प्राक्त हो सके, तो देखें यहाँ पर अधिक्तम प्रतिरोध जब भी ग्याद करना होता है, तो को स्रेडी करम में जोडा जाता है, और नियुनितम प्रतिरोध ग्याद करने के लिए, प्रतिरोध को समानता करम में जोडा जाता है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे सब चे पहले हल, हल लिखेंगे, तो यहाँ पर देखें, 4 ओम, 8 ओम, 12 ओम और 24 ओम को माना, यहाँ पर क् चारों आर्टू बराबन आठों आर्थ्री बराबन बारों उन आर्फोर बराबन चौविसों आर्फोर बराबन चौविसों ठीक तो अधिक्तम पहले देखो अधिक्तम निकालना है फिन्यूंतम ठीक तो अधिक्तम प्रतिरोध अधिक्तम प्रतिरोध के लिए प्रतिरोधों को किस क्रम में जोड़ना पड़ता है सेडी क्रम में जोड़ना पड़ता है तो अधिक्तम प्रतिरोध को प्रात्त करने के लिए प्रात्त करने के लिए के लिए तुले प्रतिरोध तुले प्रतिरोध तोले प्रतिरोद यहां पर क्या लिखेंगे R तो R बराबर क्या हो जाएगा? स्रेड इक्रम में जोटते हैं, ठीक R1 प्लस R2 प्लस R3 प्लस R4 तो R1 का वैल्यू क्या है 4 R2 का वैल्यू क्या है 8 R3 का वैल्यू क्या है 12 और R4 का वैल्यू क्या है 24 आठ और चार जोडेंगे... हाद है जोड़ए जोड़ों 13 around 24 ए जोड़ ye brand क्या निए युनतम प्रतिरोध को प्राप्ट करने के लिए darling आज़ो क्या न denominator प्रतिरोध को प्राप्ट करने के लिए प्राप्त करने के लिए तुले प्रतिरोध तुले प्रतिरोध ठीक तो तुले प्रतिरोध क्या हो जाए वन के बटा आर बराबर वन के बटा आर वन प्लस वन के बटा आर टू प्लस वन के बटा आर थ्री प्लस वन के बटा आर फून ठीक यह हो जाएगा अब आर वन का वैल wr8 r4 12.. etr 4R24 तो 1 के ब्टा क्या लिखदेंगे 4 r2 का लिख देंगे 1 8 plus 1 के ब्टा 8-3 12 plus 1 के बटा r4-14 अब क्या करेंगे यहापर लिख देंगे 1 के ब्टा चार आठ तो एक क्या हो जागा ? इतना complete हो गया अब इस questions को आपने note करें लिया होगा क्वेस्टम को नोट कर लिज जी इसकीन साथ ले लो क्योंकि अब हम क्वेस्टम थोड़ा आगी करेंगे तो यह कट जाएगा तो देखिए आभ इसको यहां से दिखते हैं तो यहां पर देखिए चार आँट 12 और 24 इन तीनों का आपको यहां बार में तो 24 बिक देंगे, अब 4 so 24 को भाग देंगे तो कितने बार में जाएगा? ठीक है,ब क्या करेंगे आगे हम लो, इन नमबर यह पे लिखें आप लिकने सभी नमबर को डीखेंगे में daad करें तो स effective mechanism is 3D aspects . बराबर 6 3 9 9 2 11 और 12 तो यहां पर उपर जोड़ने पर 12 और नीचे क्या है 24 ठीक अब देखो 12 से 24 कितने पार में खड़ता है 12 कम 12 12 दोने 24 तो यहां पर क्या हो जगा एक के बटा आर बराबर एक के बटा 2 तो आर को ऊपर भेजेंगे तो 2 कहा पर चला जागा ऊपर तो आर बराबर क्या हो जागा 2 ठीक तो एक क्या हो गया question का complete solution हो गया अजिक्तम प्रतिरोद को प्राप्त करने के लिए उसको स्रेड़ी करम में जोड़ते हैं जिसको की इस तरीके से जोड़ने और नियुनतम प्रतिरोद को प्राप्त करने के लिए इस करम में जोड़ते हैं तो A क्या हो गया समान पर करम इस सने हो जन हो गया ठीक तो ए क्या हो गया इस क्वेस्टन का कम्प्री चालिए उसन अब हम लोग नेस क्वेस्टन को देखते हैं अभी इस क्वेस्टन में देखी परिपत में ए वर बी के बीच तूले प्रतिरोध ग्याद किजी तो यहां पर ए और बी देख र यही वाला धारा इसमें प्रवाइट होके जारे इसका हम लोग चार ओम और दो ओम वाले जो प्रतिरोध होंगे वो क्या है स्रेडी क्रम में जुड़े हैं और यहां पर जो दो ओम और एक ओम वाले प्रतिरोध दीख रहे हैं वो क्या है स्रेडी क्रम में जुड़े हैं ठी लिखेंगे यहां पर हल और इसमें क्या लिखेंगे परिपत में परिपत में चार ओम और दो ओम एवं दो ओम और एक ओम स्टेडी क्रम में जूड़े हैं स्टेडी क्रम में जूड़े हैं ठीक अता तुले प्रतिरोध प्रतिरोध आर डैस तथा आर डबल डैस बराबर अता तुले प्रतिरोध आर डैस तथा आर डैस हो तो हो तो आर डैस बराबर क्या करोगे चार और दो क्या करोगे स्टेडी क्रम में जूड़े हैं तो चार प्लस दो जूड़ने पर क्या जागा शिक्स ओम और डबल डैस में कौन कौन सह सह दो ओम और एकर ठीक आर डैस में आप चार ओम और दो को मालने तो 4 ओम दो मिला जुड़ने चे ओम हो मों क्या या? यहाँ पे अब परिप्पत बनेगा, वो कैसा बनेगा, हमालो की प्रतिरोयके गő कैसा बनीगा, यहाँ से धारा यहां से धारा ऐसे ग्के जा रहेती, यक धारा ऐसे ग्सासरो के ठानी प्रतिरोयके बाइन हे quantify ऑजो और यहां पर कोई point B आ जाती अग तीनों अच्छे उंको देखने पर आपको क्या देख रहे हैं यह दोनों किस क्रम में जुड़े हैं समानतर क्रम में ठीक तो इसको मालनों परिपत कोई B है तो यहां पर लिखोगी क्या परिपत B में क्या लिखोगी क्या लिखोगी परिपत B में प्रतिरोध समानतर क्रम में जुड़े हैं समानतर क्रम में जुड़े हैं जुड़े हैं अता तुल्य प्रतिरोध तुल्य प्रतिरोध अता तुल्य प्रतिरोध 1 के बटा R बराबर, 1 के बटा 6 प्लस 1 के बटा 3, अब 6 और 3 का आप क्या लोगे LCM लिए तो 6 और 3 का LCM कितना आएगा? 6 और 3 का LCM आएगा 6 तो यहाँ पर क्या लिख दोगे 6, और 6 से 6 का भाग दोगे 1 बार में 1 का गुड़ा एक में करोगे 1, फिर बीच में प्लस का चीन है तो प्लस, 3 से 6 में भाग दोगे 2 में, 2 आएगा 2 का गुड़ा एक में करोगे 2, ठीक, अब 2 और 1 को जुड़ोगी तो क 1 के बटा R बराबर क्या हो जाएगा 3 के बटा 6, अब 3 से 6 को कितने बार में 3 एकम 3 तीन दूने 6, तो 1 के बटा R बराबर क्या हो जाएगा 1 के बटा 2, अब R को भेजो के तो 2 क्या हो जाएगा, उपर चला जाएगा, इसका मलब क्या है, R बराबर 2 ओम, तो यह क्या हो जाए लग इस पोईन और इस पोईन के बीस में आपको तूले प्रतीरोड गयात कना है तो मालनों कि कुई पोईन यह राभ प्रवाइit हो रहे है तो फो उस तरह चली जा रहे है वही जात्रव दूसरी द्वार्थ तरफ चली जात्री जो 2 Ohm है इसमें कोई दूसरी धारा वोई कीजरीव सीकरा टो छे Ohm और 2 Ohm को जोड़ा जहाए गाए स्रीडीव और 2 Ohm को समान धारा प्रवाईत हो रहे है तो छे Ohm और 2 Ohm को जोड़ो की तो किसना रवी तो 6 Ohm स कवए कीजरी करम में जुड़े हैं समानतर क्रम में जुड़े हैं तो इसके बाद तो लिए प्रतिरोर निकालने के लिए समानतर क्रम के लिए फार्मला क्या होता है वन के बटा आर बरावर क्या हो जाएगा वन के बटा आर डैस क्योंकि इन तीनों को जोड़ने पर क्या आ गया आ डैस और क्य 10-10 को भाग capital होगे, एक बार में, एक कगणुत में ठीज में प्लस ही तो प्लस, दो से दस में भागड़ ओगए पांच में, पांच और गड़ा 1 में निकालनी होगी तो ने करोगे, 5 और एक जोड़ों को कितना होगा, 8-10 किसके बराबर, ऑन के बटा R, तो यहां पे R बराबर क्या हो जाएगा, दस के बटा 6, अब क्या करोगे, 6 से 10 को भाग देतों, या पी किसी संख्या से कट्टा है तो काट तो 2 से 10 पांच बाल में कट्ता है और 6 तीन बाल में कट्ता है, तो यही क्या हो जाएगा, इसका तूले प्रतिरूद, ए और बी के ब तूले प्रतिरूद क्या करने, तो यहां पे इसमें एक धार प्रवाइट हो रहे हैं, एक और एक ओम में क्या है, और यहां पे एक और एक ओम में क्या है, तो इस कंडिशन में क्या करेंगे, तो यहां पे एक और एक ओम में क्या कर देंगे, एसे जोड़ देंगे, तो क्या और यह तो 3D करम में हो गए और a a b क्या हो ज़ाने चरूंगे अब remaker हो आप आ़ डेस और rttतो सुक्तक चरूंगे एक में करूँको, एक प्लस उसी तरीकर से यहां पर भी एक हो जाएगा。 अब क्या करूगय के अगे? एक क्या करूगय को जोड़ दो, तो वन के बटा आर र इसतरफ है तो इसको यही राने तो और एक को जोड़ने में पर क्या आजएगा。 टू के बटा टू तो वन के बटा आर बराबर क्या हो जाएगा दो से दो को भाग दे तो एक बार में तो आर को ऊपर भी जोगे तो आर बराबर एक ओम ये क्या हो जाएगा इसका solution है ठीक एक मैंने साठ ट्रिक में बता दिया आप लोग इसको अच्छे से लिख सकते हैं या ऐसे भी डिख सकते हैं कोई प्रावलम नहीं है तो थेंक्यू दोस्तों उमेड है कि आपको ये सारी क्वेस्टन अच्छे तरीके से समझ में आउंगे अब मैं आपको क्या करने जा रहा हूँ दो एक्जाम्पल आपको देने जा रहा हूँ जिसका आप लोग क्या करेंगे इसका सालीशन खुद से करेंगे तो उस एक्जाम्पल को आप लोग देखिए इस क्वेस्टन नमबर एट को आप लोग देख लो जिसका सालीशन आप लोग खुद करेंगे आपको मैं बता रहता हूँ कैसे करेंगे देखे इसमें दो ओम और ये दो ओम ये क्या है समानता क पर एक ओम और इन जोनों को जोड़ने पर वेल्य आएगा उसको और इसको इन तीनों को क्या करोगे स्टेडिकरम में जोड़ोगे तो इसका एंसर आजाएगा ठीक है अब नेश्टी एक्जाम्पल को देखिए तो ओक्वेस्टन तो हो गया अब इसको देखिए इसको मैं हल अब परडामी प्रतिरोध को आप किस अच्छाच ठीकते है Capital R से तो माना हल लीख नेके पार माना Capital R बराबर 4 ओम ठीक यह पेजिए इसकर परडामी प्रतिरोध actually capital R बराबर चार तत्हां पांच ओम का कोई प्रतिरोध है जिसके मद्ध में कितना प्रतिरोध ओम का जोड़ा जाए कि तूले प्रतिरोध चार ओम हो जाए तो आज जो पहला प्रतिरोध है वो कितने ओम का है पांच ओम का तो यहां पर क्या कर लेंगे आरवन बराबन पांच ओम ठीक क्योंकि पहला आपको दिया गया है अब बोला है कि इस प्रतिरोध में कितनी ओम का प्रतिरोधक तार जोड़े मलब जो दूसरा ओम है दूसरा प्रतिरोध क्या कर रहा है क्वेस्टन में पूछ रहा है मलब आर्टू क्या कर रहा है पूछ रहा है ठीक और जो आर्वन है और आर्टू है और समानता क्रम में जोड़ने पर तुल्ले प्रतिरोध तुल्ले प्रतिरोध र 1 के बटा R क्योंकि तुल्ले प्रतिरोध जो होता है तो उसे 1 के बटा R बराबर क्यों जाएगा 1 के बटा R1 प्लस 1 के बटा R2 क्योंकि यहां पर दो ही प्रतिरोध है एक 5 हुंका जो की है और यह क पुछा गया कि कितने प्रतिरोध को जोडा जा एगered है तो 1 हो प्रतिरोध मेरा पूछा गया है आज तो अक है प्रतिरोध के आ रहें तो इसको जाहरे हों आगे सींहें और इसे आजें पर आगे एगुए Aubynant 4 आज किनि विञाज़ म में में च राइंगे ठीक आप क्या करेंगे इस 5 को इस तरफ आज ट्रांसफर करेंगे इस 5 को इस तरफ ट्रांसफर करेंगे तो 1 के बटा 4 यह इधर क्या है प्लस में तो इस तरफ आएगा तो माइनस में थो 1 के बट्ठा 5 बचत पांच बचत किया बचत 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 आप ग कितने बार Patchत निए गार 5 रुप गैंगे इंक ससी सब्चत अटेब चाहरा और तो क्या ऐगा गए गार्द यह तो चार से 20 को भाग देंगे कितने बार में 5 मान तो पांच से बुआइट को भागडेंगे, 5 में 10 गुड़ा एक में करेंगे 30 इकृपल टू 1 के बटा आरटू, ठीकृट सरuestas इक क्वैल टू क्या हो गया गया टू आप क्या करोंकि zep पांच में सनी चार को गटा तो पांच तो ब्रतिरोध तार को जोड़ दिया जाए पांच ओम के साथ तो जो पढ़ामी प्रतिरोध होगा उचार ओम हो जाएगा तो यही क्या है करेक्ट एंसर है तो उमीद है यह भी क्वेस्चन आपको अच्छी तरिकी से समझ में आ चुका होगा ठीक है तो अब मिलेंगे हम कि वमान टूंगान से क्वेशन जाएगा तो प्रतिरोध है यहाएगा यहागा जिए अजार प्रतिरोध को जाएगा प्रतिरोध यहाण